Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी के ऊपर वीडियो रहेगा और इसमें जो डिवाइन मैस्कुलाइन है, बहुत ही ज़्यादा जो उनकी एनर्जी है वो इस टाइप की है कि मतलब लोगों से बहुत ज़्यादा कट ऑफ कर रहे हैं, अपने दर्द को छुपाने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। मतलब जो थ्री डी में सोल्स होती हैं वो इस चीज़ को नहीं नोटिस कर पाएंगी। लाइक जैसे उनकी सिस्टर हो गई, उनकी मदर हो गई, या उनकी वाइफ हो गई, या फ्रेंड्स हो गए, जो नॉर्मल थ्री डी में सोल्स होती हैं वो इसको नोटिस नहीं कर पा रही हैं। बट अगर कोई फ्रेंड सर्कल हो या जो होते हैं ना बीच बीच में आपको हीलिंग देने के लिए आते हैं, आपको गाइड करने आते हैं, या कोई फ्रेंड एज अ सोलमेट आपकी लाइफ में आ गया, ठीक है, वो स्पिरिचुअल था या उसने आपको गाइड कर दिया, या आप किसी प्रॉब्लम से गुजर रहे थे वहाँ उसने आपके क्वेश्चन का आंसर दे दिया, देन आपकी लाइफ से चला गया, या आपका फ्रेंड भी आ, है कंटिन्यू, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। कुछ लोग सिर्फ आपको गाइड करने आते हैं, आपको सही पाथ पे लेकर आ, सही पाथ पर लाने की कोशिश करते हैं। वो डिवाइन के थ्रू ही इंसान भेजा हुआ होता है, ठीक है। वो गाइड करते हैं, वो ये चले जाते हैं, या आप उस जगह से चले जाते हैं, आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, प्लेस चेंज हो जाता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ये थ्री डी की सोल्स उन्हें वो नोटिस नहीं कर पा रही हैं, बट अगर कोई स्पिरिचुअल उनके साथ होगा वो इस दर्द को समझ पा रहा होगा, या डीएफ भी होगी जो एनर्जी को समझ पा रही होगी कि डीएम इस टाइम बहुत ज़्यादा टूटे हुए हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। ईगो डेथ की energy again and again pick हो रही है। ईगो उनका, चाहे वो फाइनेंशियली ग्रोथ हो, ठीक है, मनी को लेकर ईगो हो, रिलेशनशिप को ईगो हो, कुछ लोगों का ईगो रिलेशनशिप को ब्रेक हुआ है, ठीक है, या ब्रेक हो चुका है, एक साइकिल ब्रेक हुई है ईगो की, तो दूसरी अगर मनी का भी अगर आपके अंदर ईगो होगा तो वो भी जब तक आप पूरी तरीके से ख़त्म नहीं करेंगे, अपने अंदर से रिलीज़ नहीं करेंगे, तब तक ये नहीं माना जाएगा कि आपका ईगो जो है वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ जो ईगो की एनर्जी डीएम की बहुत ज़्यादा आ रही थी कि बहुत ज़्यादा उन्हें मनी को लेकर ईगो था, या रिलेशनशिप को लेकर ईगो था, फैमिली को लेकर ईगो था, वाइफ को लेकर ईगो था, ठीक है, कुछ भी जॉब को लेकर ईगो था, करियर को लेकर ईगो था, हर एक एरिया में ईगो आपका रिलीज़ होना ज़रूरी है। अगर आप कहीं पर भी अपना ईगो दिखा रहे हैं तो वो इस टाइम में रिलीज़ हो रहा है डीएम का। अगर रिलेशनशिप को लेकर ईगो रिलीज़ हो चुका है तो अब आप मनी को लेकर ईगो दिखा रहे हैं तो वो भी आपका रिलीज़ हो रहा है आपके काउंटर पार्ट का। तो डीएम की जो एनर्जी आ रही है मनी को लेकर कहीं ना कहीं लॉसेस हुआ है, ठीक है। हो सकता है कि उन्होंने कहीं मनी इन्वेस्ट किया हो, या जो एक्सपेक्टेशन रख रहे थे कि ये मनी वापस आएगा तो वहाँ मनी वापस नहीं आया या मनी लॉस हो गया, कुछ भी। तो मनी को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन में है, फैमिली को लेकर टेंशन में है, अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर टेंशन में है कि आखिर ये मेरे साथ हो क्या रहा है। ठीक है, दर्द छुपाने की कोशिश बिल्कुल अंदर से एकदम, जैसा कि मैंने बताया था, जैसे नारियल होता है अंदर से सॉफ्ट ऊपर से हार्ड, बट यहाँ डीएम अंदर से तो सॉफ्ट हो चुके हैं, बट किसी के सामने ये एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि यस मैं इस दर्द में हूँ या मुझे भी पेन होता है या मैं तकलीफ़ में हूँ। ऐसा बताऊँगा तो मेरी बहुत ज़्यादा इंसल्ट होगी या मैं बहुत ज़्यादा इंसल्ट फील करूँगा, ऐसा वो फील कर सकते हैं इस टाइम पीरियड में। आपको भी हो सकता है इवन ना बताएँ ये सब बातें कि उनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है। ओवरऑल जो एनर्जी आ रही है अभी डीएम की वो यही है कि उन्होंने कहीं ना कहीं अपने आप को बिल्कुल बंद कर लेना कमरे में, बस जॉब करके आए और चुपचाप लेट गए, किसी को कुछ बताना नहीं या दूसरों को दिखाना कि मैं ठीक हूँ, छुपाना अपने दर्द को, ठीक है। कभी उनको किसी ने गाइड किया हो कि आप गलत कर रहे हो या आप गलत पाथ पे जा रहे हो, आपको ऐसा नहीं करना है, आपने गलत डिसीज़न लिया है, तब उन्होंने इग्नोर किया, समझा नहीं उस बात को। यहाँ पे डीएफ भी हो सकती है जिस डीएफ ने अपने डीएम को गाइड किया था, ये समझाया था कि आप गलत कर रहे हैं, गलत जगह जा रहे हैं, गलत रिलेशनशिप में हैं, या मनी को ले कुछ भी समझाया हो, या उनकी फैमिली में ही किसी ने समझाया हो या फ्रेंड ने ही समझाया हो कि आप गलत जा रहे हो, तो ईगो में आके उनकी बात नहीं मानी, या वो ये आ, सोचते थे कि मैं ही ठीक हूँ, मैं जो डिसीज़न लेता हूँ लाइफ के बिल्कुल सही लेता हूँ, मैं कभी कोई गलत डिसीज़न ले ही नहीं सकता, ठीक है। तो अब वो भी बातें उनको कहीं ना कहीं याद आ रही हैं कि किसी ने उनको जो गाइड किया था वो बातें बिल्कुल सही थी, मैं गलत था, बट उसको भी एक्सेप्ट करने में उनको बहुत ज़्यादा कहते हैं ना एक्सेप्टेंस की एनर्जी में नहीं कि मुझे बहुत मेरी इंसल्ट हो जाएगी या आ, मैं अपने आप को किसी के सामने हारा हुआ फील नहीं कराना चाहता कि मैं सच में इस टाइम तकलीफ़ में हूँ या परेशान हूँ, ठीक है। तो वो छुपाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे इस टाइम पीरियड में कि वो दर्द में है या तकलीफ़ में है, क्योंकि ईगो आपका, आप नहीं जानते हो आपके अंदर ईगो है, ईश्वर तो जानता है आपके अंदर ईगो है, और वो कैसे उसको ब्रेक करना है ये भी ईश्वर को बहुत अच्छे से आता है। तो जितना आप ईगो दिखाएंगे, जितना छुपाने की कोशिश करेंगे, लोगों से छुपा सकते हैं, ईश्वर से नहीं छुपा सकते हैं। तो वो चीज़ अब आपके काउंटर पार्ट के साथ हो रही है। नेचुरली ईगो डेथ हो रही है क्योंकि कॉस्मिक एनर्जीज इस टाइम बहुत ज़्यादा डीएम की तरफ वर्क बहुत हो रहा है, क्योंकि डीएफ बहुत ज़्यादा आगे निकल चुकी है और जहां डीएफ निकल चुकी है वहां तक डीएम को भी पहुंचाना आ, बहुत ज़रूरी है, तभी आप दोनों रीयूनाइट होंगे या रीयूनियन में आएंगे, ठीक है। एक अगर पीछे है, एक बहुत आगे है, वहाँ तक जाने के लिए डीएम जो एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो और ज़्यादा पेन में जाते हैं या डिनाई करते हैं या कुछ भी आ, जो डिवाइन साइन देते हैं उनसे भागते हैं, इग्नोर करते हैं, तो कहीं ना कहीं ट्रिगर मिलता ही मिलता है डीएम को। तो सोच विचार खुद से ही चलना, खुद से ही बातें करना, किसी से कुछ भी शेयर नहीं करना, किसी से मिलना नहीं, फ़ोन ऑफ कर लेना सारे, या फैमिली में भी किसी से ज़्यादा बात नहीं करना, ठीक है। ऐसा भी है इस टाइम पीरियड में आपके काउंटर पार्ट के साथ। और जो उनके आसपास के थे उनको देखकर वो ये देख रहे हैं, या डीएफ की मैं बात करूं, डीएफ को कहीं ना कहीं नोटिस कर रहे हैं कि ये कितना पॉजिटिव है या कितनी ज़्यादा स्पिरिचुअल है या कितना अच्छे से खुद को और दूसरों को बैलेंस करना आता है, या कहीं प्रॉब्लम में फंसी है तो कैसे निकलना है, कैसे दूसरों को निकालना है, ये चीज़ें भी आपके काउंटर पार्ट के माइंड में आपको लेकर आ रही हैं, ठीक है। जो हीलिंग होती है या जो पॉजिटिविटी है आपको तभी मिलती है जब आप दूसरों के बारे में पॉजिटिव सोचते हैं, ठीक है। और ये एक टाइम पीरियड आपका भी हो सकता है डीएफ, आप भी इस पीरियड से गुजरे हो तो ये आप जान सकते हैं। आप अगर निगेटिव होंगे, बहुत ज़्यादा निगेटिविटी से डील कर रहे होंगे, तो आपके साथ कोई बैठना पसंद नहीं करेगा कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा निगेटिव है, बहुत ज़्यादा निगेटिविटी से डील कर रहा है, या से दूर रहो, ये हमेशा बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट में रहता है या बहुत ज़्यादा निगेटिव बात करता है, ठीक है। तो ऐसे लोगों से हमेशा रन करते हैं, बट जो पॉजिटिव होता है उससे हमेशा लोग अट्रैक्ट होते हैं। पॉजिटिविटी हमेशा दूसरों को अट्रैक्ट करती है, क्योंकि पॉजिटिव पर्सन हमेशा दूसरों की हेल्प करता है, दूसरों को प्रॉब्लम से बाहर निकालता है। और ये चीज़ डीएम को अपने डीएफ के अंदर अब नज़र आने लगी है। जो डीएम डीएफ से रन करते थे कि ये बहुत ज़्यादा चेज़र वाली एनर्जी में रहती है, बस लव की एनर्जी में रहती है, एक नीडीनेस वाली एनर्जी में रहती है, इसके इसको लव के अलावा कुछ और दिखता ही नहीं है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा लो में है या निगेटिव, मतलब एनर्जी की बात कर रही हूँ, तब उनको ये चेंज दिख रहा है आपके अंदर कि अब आप उस एनर्जी में नहीं है कि बहुत ज़्यादा नीडीनेस हो, आप अपनी लाइफ में अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, अपने करियर पे आप बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो, ठीक है। सेल्फ लव की एनर्जी में हो, खुद की इशू ब्लॉकेज पे वर्क कर रहे हो, आपको इन सब बातों से अब फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो आप, और चीज़ें लोग चीज़ें आपको ट्रिगर नहीं कर पा रही हैं, लोग आपको ट्रिगर नहीं कर पा रहे हैं, और इस चीज़ का जो एनर्जी है वो आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है, ठीक है। ताकि वो भी इस लेवल पर आएँ और समझें कि आखिर वो कर क्या रहे हैं। गलत डायरेक्शन में जाएंगे तो पेन ही मिलेगा ना। डिवाइन पूरा साइन दे रहे हैं कि आप सही पाथ पर आओ, सही पाथ पर आओ, ठीक है। आपका इस पर, अर्थ पे आने का कुछ पर्पस है, ठीक है। आप इंजॉयमेंट चाहते हो, फ्री विल चाहते हो कि बस मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई दुख ना मिले, बस एक ईजी वे में मेरी लाइफ चलती रहे। तो ऐसा नहीं हो सकता अगर आप ट्विन फ्लेम हैं, आपका कोई ना कोई पर्पस है, वो पूरा करना है, और कंफर्ट जोन में आप ज़्यादा दिनों तक नहीं रह सकते।
आपको जितना रहना था रह लिया, अब आपकी अवेकनिंग है तो आपको वर्क करना ही होगा। डिवाइन के पाथ पर चलना होगा, जो डिवाइन चाहता है वो आपको करना ही होगा। आप नहीं करोगे तो ट्रिगर पर ट्रिगर आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है? तो ये जो लॉजिकल डीएम है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल डीएम है, वो भी स्पिरिचुअल पाथ पे आगे बढ़ रहे हैं। और बहुत सी डीएम की मुझे ये भी एनर्जी आ रही है कि जो डीएफ के साथ साथ चल रहे हैं कि डीएफ ने जो बोला वो ही बात मान रहे हैं या आपका कम्युनिकेशन अच्छा है इस टाइम पीरियड में तो आपने कह दिया आप ये कीजिए इनर वर्क में तो वो इनर वर्क में कर रहे हैं, या आपने बोल दिया ये मेडिटेशन कीजिए तो वो मेडिटेशन कर रहे हैं। आप अगर नो कॉन्टैक्ट जोन में है तब भी वो कहीं ना कहीं एक टेलीपैथी के थ्रू आपसे इनर वर्क को लेकर बात कर सकते हैं, ठीक है, आप उन्हें गाइड कर रही हैं, वो कर भी रहे हैं। ठीक है? तो जो डीएम स्पिरिचुअल पाथ में आगे बढ़ रहे हैं, इनर वर्क कर रहे हैं, वो तो सही जा रहे हैं, बट जो ईगो की एनर्जी में डीएम है वो थोड़ा सा पेन है, बट आप उसको भी लेकर परेशान ना हो, वो भी इसी एनर्जी में आएँगे आगे, ठीक है? तो ये कुछ एनर्जी मुझे पिक हुई थी काउंटर पार्ट के, आपके काउंटर पार्ट की तरफ से, ठीक है?
और कलेक्टिव में जो डीएम बहुत ज़्यादा ईगो में रहते थे या जो दिखाते थे कि मैं जो आ, काम करता हूँ वो काम बन जाता है या मेरी लोग बहुत सुनते हैं, मेरी आ, कहने पे लोग बहुत ज़्यादा चलते हैं, तो वो चीज़ें भी अब नहीं हो रही हैं डीएम के साथ। साथ ही साथ डीएम जिस एरिया में वर्क कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं तो वो काम उनका बन नहीं पा रहा है या बनते बनते रह जा रहा है। और इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होना, दूसरों पे गुस्सा उतारना, बहुत ज़्यादा एंगर हो जाना या लोगों से बात नहीं करना कि मेरा काम क्यों नहीं बन रहा है, आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, तो ये चीज़ें भी बहुत से डीएम के साथ इस टाइम पीरियड में हो रहा है, ठीक है। तो ये थी आज की एनर्जी। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूँगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।